Good morning student, class first. सबसे पहले आप लोग चैप्टर देखिए। यहाँ पे Chapter 7 है बड़ी ई की मात्रा। सॉरी, Chapter 7 नहीं है, चैप्टर है 18 संयुक्त व्यंजन। तो बच्चों आप लोग आज देखेंगे संयुक्त व्यंजन और उसका पार्ट है सेकेंड और यहाँ पे पेज नंबर है फोर सिक्सटी फोर, पेज नंबर 64। चलिए स्टार्ट करते हैं। छुट्टी। विद्यालय में आज छुट्टी है। चिन्मय और तन्मय दोस्त है, दोनों मैदान में खेल रहे हैं। विद्यालय में आज क्या है? छुट्टी। चिन्मय और तन्मय ये दो बच्चों के नाम है और दोनों मैदान में खेल रहे हैं। चिन्मय मैदान के चक्कर लगा रहा है, तन्मय रस्सी कूद रहा है। फिर दोनों आम के बगीचे में जाते हैं। दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं? मैदान में चक्कर लगा रहे हैं और तन्मय रस्सी कूद रहा है, रस्सी कूद रहा है। फिर दोनों आम के बगीचे में, पहले उन वो खेल रहे थे, फिर वो कूदने लगे। इसके बाद में उन्होंने रस्सी कूदी और फिर आम के बगीचे में जाते हैं। बच्चे कच्चे आम तोड़ रहे हैं। कच्चे आम खट्टे होते हैं, किंतु ये उन्हें बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। किसको स्वादिष्ट लगते हैं? बच्चों को। बच्चों को कच्चे आम बहुत अच्छे लगते हैं। अब देखिए यहाँ पे नीचे दिया है रा के रूप। तो बच्चों हमारे जो रा शब्द है उसके अनेक रूप होते हैं। एक रा होती है जो हम लोग लिखते हैं, जैसे रथ, रा और था मिलके रथ हो गया। दूसरा रा होता है जो हम नीचे लगाते हैं। एक रा होती है क्या, जैसे हम ऊपर लगाते हैं, जैसे पा पे लगी हुई है दर्पण, तो जो उड़ने वाली रा बोली जाती है, ठीक है। एक रा होती है नीचे, जो हम अक्षर में नीचे लगाते हैं। एक रा होती है जो हम हाफ हाफ करके नीचे लगाते हैं। तो फर्स्ट रा कौन सी है? जैसे दर्पण, सर्प, ठीक है, सर्प, फर्ज, ठीक है, अर्थ, फिर जैसे नर्म, ठीक है। तो ये सब कौन सी राह है बेटा? ये उड़ने वाली राह है, इनको उड़ने वाली राह बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद में दूसरा आता है ग्रह। तो ये क्या है? नीचे वाली राह है, ये अक्षर के नीचे लगाई जाती है, जैसे ग्रह, फिर है ग्रह और दूसरा क्या हो जाएगा? क्रम, जैसे व्रत, ठीक है, व्रत में देखिए नीचे बा में रा लगेगी, व्रत। नेक्स्ट हो जाएगा जैसे ब्रश, प्रतीक, तो प्रतीक में भी नीचे लगेगी पा में, ठीक है। ऐसे ब्रश, तो ब्रश में भी नीचे लगेगी। और जैसे क्या हो जाएगा प्रकाश, तो प्रकाश में क्या हो जाएगी? नीचे लगेगी, ठीक। इसी तरीके से अब यहाँ पे तो एक तो हमारा हो गया दर्पण, तो ऊपर उड़ने वाली राह हो गई। दूसरा हो गया यहाँ पे ग्रह, तो बीच में अक्षर में लगने वाली हो गई। नेक्स्ट हो गई जैसे ड्रम, तो ड्रम में नीचे लग गई डोरा, तो ड्रम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे रा के साथ हम ऊ और बड़े ऊ की मात्रा, ठीक है, रा के साथ ऊ और बड़े ऊ की मात्रा वाले यहाँ पे अक्षर है और यहाँ पे शब्द भी हैं। फिर रा के साथ ऊ तो क्या हो गया? रूफ, रू हो गया, रुपया, रुपया। इसके बाद में बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द हो गया, तो जैसे अमरूद, तो इसमें रा में बड़े ऊ की मात्रा लगी है तो रूद, रा में बड़े ऊ की मात्रा हो गई तो रूद हो गया। फिर रा में ऊ की मात्रा हो गई तो रुपया हो गया। दूसरा है जैसे रा में छोटे ऊ की मात्रा लगी है तो रुलाई, रुद्राक्ष, और बड़े ऊ की मात्रा लगी है तो रूपवती और रुमाल, ठीक। तो ये क्या हो गए? बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द हो गए। तो बच्चों आप ये जानिए कि आपका होमवर्क आपको क्या है, तो आप लोग ये पढ़ेंगे पहले, ठीक है। आप लोग इस पेज को पढ़ेंगे, पेज नंबर 64 आप पढ़ेंगे। उसके बाद में आप रू वाले छोटे रा के साथ ऊ वाले दस शब्द लिखेंगे और रा के साथ बड़े ऊ की मात्रा वाले दस शब्द लिखेंगे। तो ऐसे आपके हो गए बीस शब्द, ठीक है। रा के साथ छोटे ऊ की मात्रा वाले शब्द लिखेंगे और रा के साथ बड़े ऊ की मात्रा वाले दस शब्द, तो दोनों मिलके बीस शब्द हो गए। ये आपका होमवर्क है बच्चों, ठीक है। ओके, अब सबसे पहले इसको आप पढ़ेंगे, उसका वीडियो बनाएंगे। दूसरा है आप लिखेंगे और फिर हमें सेंड करेंगे, ठीक है। और हिंदी लिटरेचर की नोटबुक में आप लोग इसको नोट करेंगे। ओके बच्चों।